नमस्कार, वंदे भारत, भारत तक देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सांची त्यागी। FATF की नजर भारत के पड़ोसी मुल्कों पर है। पहले पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया, फिर ग्रे लिस्ट से अब पाकिस्तान को बाहर किया गया। साल 2014 में नेपाल को ग्रे लिस्ट से बाहर किया गया था। अब खबरें हैं कि नेपाल को फिर एक बार FATF अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल कर सकता है। इसके पीछे की दो बड़ी वजह रहेंगी, उन वजहों के बारे में जानेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको नेपाल के बारे में और उससे जुड़ी कुछ जानकारी आपको बता दें हैं जो 2014 में सबसे बड़ा रहा कि आखिर क्यों FATF ने ग्रे लिस्ट से बाहर नेपाल को किया और आखिर क्यों नेपाल को 2014 से पहले तक ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था। इसमें सबसे बड़ा मामला मनी लॉन्ड्रिंग और इसके अलावा टेरर फाइनेंसिंग को लेकर के था, क्योंकि यहां से मनी लॉन्ड्रिंग बहुत आसानी से हो सकती थी और टेरर फाइनेंसिंग का भी जो सिलसिला है वो बहुत बड़े स्तर पर बनता हुआ नजर आया। इसमें कुछ सख्ती हुई तो लगा कि चीजें सुलझ जाएंगी, लेकिन जिस स्तर पर इसमें अभी भी कानून की कमी महसूस की गई है और पहले से जो कानून है उसे जिस तरीके से फॉलो नहीं किया जा रहा है, ये बड़े कारण माने जा रहे हैं कि एक बार फिर से नेपाल FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल हो सकता है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान के निकलने के बाद अब नेपाल की उसमें एंट्री हो सकती है। अगर ऐसा होता है तो इसके दो बड़े कारण होंगे। पहला तो नेपाल में मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग के खिलाफ सख्त कानूनों की कमी है और दूसरा पहले से मौजूद कानूनों का सख्ती से पालन नहीं होता है। नेपाल के मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से जुड़े कानूनों में कई खामियां हैं। वहां इन पर बने 15 कमजोर कानूनों की पहचान भी की गई। इन खामियों की वजह से अगर नेपाल FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल हो जाता है तो इससे उसकी अर्थव्यवस्था पर बेहद बुरा असर पड़ेगा। हाल ही में मनी लॉन्ड्रिंग पर एशिया पैसिफिक ग्रुप की एक प्रतिनिधिमंडल ने नेपाल का दौरा भी किया था। नेपाल में मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को लेकर बनने वाली APG की रिपोर्ट में सिर्फ 16 दिसंबर तक हुए डेवलपमेंट को ही शामिल किया जाएगा। अब पूरे कयास लगाए जा रहे हैं कि नेपाल को ब्लैक लिस्ट में भी नहीं डाला गया तो ग्रे लिस्ट में डालने की चांस काफी ज्यादा है। बता दें कि इस समय FATF की ब्लैक लिस्ट में सिर्फ उत्तर कोरिया, ईरान और म्यांमार है। इससे पहले नेपाल 2008 से 2014 तक FATF की ग्रे लिस्ट में रह चुका है। उस समय भी मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर FATF ने नेपाल पर एक्शन लिया था। इसके बाद नेपाल की सरकार ने मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ काफी सख्त एक्शन लिया और 2014 में देश इस लिस्ट से बाहर आने में कामयाब रहा था। हालांकि अब संकेत कुछ और ही सामने आ रहे हैं। पाकिस्तान खुद इस बात का जीता जागता सबूत है। FATF की ग्रे लिस्ट में जाने के बाद कैसे किसी देश की अर्थव्यवस्था चौपट होती है, इसका उदाहरण पाकिस्तान है। एक थिंक टैंक तबादला प्राइवेट लिमिटेड ने 2021 में एक रिपोर्ट जारी की, जिसमें बताया कि 2008 से 2019 तक FATF की ग्रे लिस्ट में रहने के कारण पाकिस्तान को 38 बिलियन अमेरिकी डॉलर का नुकसान हुआ था।
FATF जो एक तरीके की वित्तीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, इसका काम यही होता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी तरीके के फाइनेंशियल क्राइम को रोका जा सके, यानी वित्तीय अपराध पर रोक लगाई जा सके, इसकी देखरेख FATF करता है और इसी लिहाज से ये लिस्ट जारी करता है जिसमें ब्लैक से लेकर ग्रे और ग्रे से नीचे आने तक की जो पूरी लिस्ट है, जो सूची है, वो तैयार की जाती है। ग्रे लिस्ट में शामिल होने के बाद वो संकेत होता है कि अगर कठोर फैसले नहीं लिए गए, बदलाव नहीं किए गए, तो वो देश ब्लैक लिस्ट में भी जा सकता है। पिछले दिनों पाकिस्तान के ग्रे से ब्लैक लिस्ट में जाने के संकेत थे, लेकिन पाकिस्तान ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद के खिलाफ अपना जो एक छवि बनाने की, एक झूठी छवि बनाने की जो कोशिश की, उसके बाद FATF ने उसे ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया। हालांकि ये ज्यादा दिन तक रहने नहीं वाला है क्योंकि पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगा। लेकिन अगर नेपाल अप, आ, अपने बनाए हुए कानूनों पर नहीं अटता है और उन्हें सख्ती से पालन नहीं करता है, तो संकेत नेपाल के लिए भी बुरे दिखाई पड़ रहे हैं। ब्लैक लिस्ट में नहीं तो कम से कम ग्रे लिस्ट में नेपाल शामिल हो सकता है। कैसी लगी रिपोर्ट कमेंट करके बताइए। बाकी रक्षा और विदेश मामलों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bharat Tak.